हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल वी डबल आई सी में और मैं अमित कुमार सोनी लेटेस्ट अपडेट के साथ में आपका हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। दोस्तों, चैनल पर नए हैं और अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब जरूर कर लें चैनल को, शेयर करें वीडियो को और पसंद आता है तो लाइक करें। दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा और बहुत ही महत्वपूर्ण बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं। और अपडेट है दोस्तों 15 मार्च की उस याचिका पर सुनवाई की जो कि मराठा आरक्षण से तो संबंधित है, लेकिन जिसका प्रभाव पूरे देश पर पड़ने वाला है और वो है इंदिरा साहनी के 50% लिमिट जो कि आरक्षण के मामले में दी गई थी, उस पर फिर से पुनर्विचार करने के लिए कि क्या वो आरक्षण बढ़ाया जा सकता है या उसको वैसा का वैसा ही मान्य कर लिया जाएगा। तो आइए दोस्तों जानते हैं पूरी न्यूज़ आज की कि क्या हुआ है 15 तारीख को। जैसा कि 8 तारीख को निर्देश दिया था, सभी राज्यों से पूछा था कि भाई आप अपनी अपनी जो है राय दें और बताएं कि क्या ये आरक्षण को बढ़ाना चाहिए या फिर इसको ऐसा का ऐसा ही रखना चाहिए। तो दोस्तों कई राज्यों ने जो है उस पर अपने विचार दिए हैं और कई ने नहीं दिए हैं। तो आइए पूरी जानकारी क्या है देखते हैं वीडियो में। देखिए दोस्तों, आरक्षण की 50% अधिकतम सीमा पर पुनर्विचार की जरूरत पर सुप्रीम कोर्ट में मंथन शुरू हो गया है। पांच न्यायाधीशों की संविधान पीठ में 28 साल पहले इंदिरा साहनी फैसले में तय की गई आरक्षण की अधिकतम 50% सीमा पर पुनर्विचार की जरूरत पर सुनवाई शुरू हुई है। आइए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले बताया था कि पुनर्विचार याचिका के मामले में सभी राज्यों से राय मांगी थी सुप्रीम कोर्ट ने और काफ़ी राज्यों ने जो है अपनी राय भेज दी है लिखित में, लेकिन कई राज्य ऐसे हैं जिन्होंने कि अभी तक वहां पर अपनी राय नहीं भेजी है किसी कारणवश। इसी प्रकार से दोस्तों एक केरल भी उसमें से एक है। तो उनका कहना है कि हमारे यहाँ पर अभी चुनाव है और इसलिए कुछ समय के लिए आप इस सुनवाई को टाल दें और हमें वापस से समय दें जिससे कि राय भेज सकें। लेकिन कोर्ट ने इसके लिए मना कर दिया कि सुनवाई बिल्कुल भी नहीं टल सकती है, आप राय दें या ना दें। अब दोस्तों जिन्होंने आरक्षण के संबंध में याचिका लगाई थी, अब उनकी क्या डिमांड है जो आज की कार्यवाही में यानी कि 15 मार्च की कार्यवाही में दिखी है। तो याचिकाकर्ताओं ने कहा कि आरक्षण की 50% सीमा लक्ष्मण रेखा है और सभी राज्यों को इसका पालन करना चाहिए। इस पर पुनर्विचार की जरूरत नहीं है क्योंकि इंदिरा साहनी फैसले के बाद पांच बार संविधान पीठ ने उस माम उस फैसले को अपनाया है और कभी भी आरक्षण की 50% या 50% सीमा पर सवाल नहीं उठाया है। तो दोस्तों याचिकाकर्ताओं की ओर से अब जो बहस है वो और आगे मंगलवार को भी होगी। दोस्तों इसके संबंध में सुप्रीम कोर्ट ने छह कानूनी सवाल तय किए थे जिस पर कि कोर्ट विचार करेगा कि क्या आरक्षण की तय अधिकतम 50% सीमा पर पुनर्विचार की जरूरत है, क्या 50 फीसदी तय करने वाले इंदिरा साहनी फैसले को पुनर्विचार के लिए बड़ी पीठ को भेजा जाना चाहिए? इस पर भी विचार होना था कि क्या संविधान के 102वें संशोधन के बाद से राज्य का पिछड़े वर्ग को आरक्षण देने का कानून बनाने का अधिकार बाधित हुआ है और क्या इससे संविधान में दी गई संघीय ढांचे की नीति प्रभावित हुई है। दोस्तों, राज्यों के अधिकारों से जुड़े इन कानूनी सवालों पर कोर्ट ने सभी राज्यों को नोटिस जारी कर जवाब मांगा था और जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया कि 15 मार्च से पहले मामले पर नियमित सुनवाई तय करते हुए साफ कर दिया था कि उस दिन सुनवाई टालने का किसी भी प्रकार का कोई भी अनुरोध नहीं माना जाएगा। बिल्कुल स्पष्ट कह दिया था सुप्रीम कोर्ट ने। और कोर्ट ने दोस्तों ये कानूनी सवाल मराठा आरक्षण के मामले में तय किए थे और वहीं से ये मुद्दा निकल करके आया है जो कि अब पूरा राष्ट्रव्यापी हो चुका है। अब दोस्तों एक नज़र हम थोड़ा सा इतिहास के पन्नों पर डाल लें कि पीठ ने उन्नीस सौ बानवे में इंदिरा साहनी मामले में आरक्षण की 50 प्रतिशत की सीमा तय की थी। ठीक है, तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की नौ न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने 1992 में इंदिरा साहनी मामले, जिसे हम मंडल जजमेंट भी कहते हैं, में आरक्षण की अधिकतम 50 प्रतिशत की सीमा तय कर दी थी। ये भी कहा गया था कि अपवाद में सीमा लांघी जा सकती है, लेकिन वो दूर दराज के मामलों में होना चाहिए। इस बीच बहुत से राज्यों ने आरक्षण की 50 फीसदी सीमा का अतिक्रमण भी किया है। अब दोस्तों यदि हम अभी की बात करें तो पाँच न्यायाधीशों की संविधान पीठ में शुरू हुई सुनवाई। सोमवार को मामला जस्टिस अशोक भूषण, नागेश्वर राव, अब्दुल नजीर, हेमंत गुप्ता और रविंद्र भट्ट की पाँच सदस्यीय पीठ में लगा था। कई राज्यों की ओर से जवाब दाखिल करने के लिए कुछ समय मांगा गया, जिसे स्वीकार करते हुए कोर्ट ने एक सप्ताह का समय दे दिया। केरल की ओर से कहा गया कि राज्य में चुनाव है, इसलिए फिलहाल सुनवाई टाल दी जाएगी। लेकिन तमिलनाडु के वकील ने भी मांग का समर्थन किया, लेकिन कोर्ट ने अनुरोध ठुकरा दिया। मराठा आरक्षण को चुनौती देने वाले याचिकाकर्ताओं की ओर से जो वरिष्ठ वकील थे अरविंद दत्तार, उन्होंने कहा कि इंदिरा साहनी मामले पर पहले कभी कोर्ट ने किसी फैसले पर सवाल नहीं उठाया और यह फैसला बहुत ही सोच विचार करने के बाद में दिया गया था। दोस्तों यहाँ पर एक बात और थी कि जो नौ जजों की पीठ थी, है ना, उनमें से आठ न्यायाधीश ने आरक्षण की अधिकतम पचास फीसदी सीमा का समर्थन किया था। ठीक है, उसमें से जो दत्तार नाम के एक थे, उन्होंने कहा था कि अंबेडकर जी ने कहा है कि पहली चीज बराबरी का अधिकार है, आरक्षण भी नीचे के लोगों को बराबरी पर लाने की अवधारणा से ही दिया जाता है। तो दोस्तों इतनी कार्यवाही हुई 15 मार्च को सुप्रीम कोर्ट में। और दोस्तों कई राज्यों ने अपनी राय नहीं दी है, इसके संबंध में कोई जानकारी नहीं भेजी है, कई सारे कारणों उनमें से केरल, तमिलनाडु इत्यादि।
और दोस्तों कई राज्यों ने भेज दी है। तो दोस्तों आगे भी ये केस चलने वाला है और जब तक कि फैसला ना आ जाए तब तक ये कंटिन्यू इसकी हियरिंग होगी। और जहां तक ऐसा लगता है और अभी तक का जो रुख देखने में आया है कि 50 प्रतिशत से अधिक आरक्षण को मान्य नहीं किया जाएगा और इंदिरासाहनी का ही जो फैसला रहेगा उस पर ही सुप्रीम कोर्ट अडिग रहने वाला है। यदि दोस्तों 50 प्रतिशत ही आरक्षण को मान्य कर लिया जाता है तो निश्चित रूप से इसका प्रभाव सभी राज्यों पर पड़ेगा और हमारे यहाँ पर मध्य प्रदेश में भी शिक्षक भर्ती पर भी आमूलचूल परिवर्तन देखने को मिलेगा। साथ ही साथ मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग और भी अन्य एग्जाम्स जो कि भर्ती परीक्षा से संबंधित हैं और आगामी होने वाले हैं, उन पर निश्चित रूप से दोस्तों डायरेक्ट प्रभाव पड़ने वाला है। तो ये फैसला बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ये तो कोर्ट पर डिपेंड करेगा, सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगा कि आगे क्या होगा, क्या 50 प्रतिशत रहेगा या फिर राज्य अपने अधिकारों का प्रयोग कर इसकी सीमा को बढ़ाए रख पाएंगे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में इसी प्रकार की नई जानकारी के साथ में कि क्या होगा सुप्रीम कोर्ट का फैसला। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद।